रादे कृष्णा आप सभी का बहुत वा स्वागत है RS Properties के एक और प्रॉपटी के नए वीडियो में जैसा कि आपको जानकारी है संपूर भारत की सबसे कम कीमत की सबसे सस्ती जमीने सिर्फ और सिर्फ RS Properties के पास हमेशा से रही है और 5 साल से हम लगातार मेरत कर रहे हैं कड़ी धूप में भी हमारी टीम रेगुलर काम कर रही है दिन के 8-8 गंटे से जादा धूप में काम करना पड़ रहा है मैं लेकिन फिर भी हम प्रॉपटी आरेंज करके ला रहे हैं अल ओवर इंडिया से आप से भी लोगों के लिए हमें आवसकता है आपसे सिर्फ और सिर्फ वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को सेयर करने की प्रियास हमारा ये है कि हम संपूर भारत से और भी कम कीमतों की जमीने लगातार लेकर आते रहें और उसमें से आज तक की रिकॉर्ड में सबसे कम कीमत की प्रॉपटी है एक लाक रुपए प्रती एकर की दर पर आपको ये प्रॉपटी देखने को मिल जाती है अब तक की सबसे कम कीमत की property है जिसको arrange करने में काफी ज़्यादा समय लगा है और जिसमें किसान से जब contact हुआ तो उन्होंने one time कहा कि property हम जो है दो लाक रुपे में देना चाते हैं लेकिन जब हमने उनसे request की बात की तो वो एक लाक रुपे प्रती एकर तक भी property देने के लिए agree हो गए है property जहां पर है वहाँ पानी की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है पीछे की तरब आप देख सकते हैं बढ़िया river जो है property से connected है water का level 40 feet का मिल जाता है और property की बात की जाए तो कुछ हिस्सा जो है जमीन का तयार करने के लिए रहने वाला है जमीन के size की बात की जाए तो सामने आप दूर तक देख सकते है property का जो size आपको यहाँ देखने को मिल जाता है बढ़िया location है property connected रहती है चक रोडों से और चक रोड की बात भी एकर हम जमीन की बात करें तो एक लाक रुपए प्रती एकड़ की यह property आपको कुल size जो है वो बहुत जादा नहीं है मातर यहाँ पर आपको 25 एकड़ जमीन मिलेगी तो 25 लाक रुपए में आप 25 एकड़ जमीन यहां ले सकते हैं इस location पर मुमी की बात करें तो देखिए गयों की फसल property से फिलाल कटी है इसके अतरिक ताप प्रतिक परकार की फसल जो भी करना चाहें वो property पर कर सकते हैं plantation कर सकते हैं plantation के अतरिक प्रतिक वे में इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन property की location को एक बार अच्छे से समझ लेजी जो property है वो river side connected property रहेगी अगर हम location की बात करें तो देखिए बड़िया plantation भी यहां हो रखा है और property के नजदीक आम का plantation से आप समझ सकते हैं कि कोई खासा दिकत property में भूमी की mid tea या दर quality को लेकर नहीं रहने वाली है भूमी की बात करें आपर तो बड़िया फसल वाली property है जिसमें दान गेहूं से लेकर लगभग प्रितिक प्रकार की फसल आप काफी आसानी से कर सकते हैं संपूर भारत में अगर हम बात करें property की location को लेकर तो अगर हम इसको बीगे में convert करते हैं तो 125 बीगा जमीन आपको 25 लाक में देखने को मिलेगी अगर हम property के कीमत की बात कर लें तो 20,000 रुपे प्रती बीगा इसकी कीमत है पीछे का portion देख सकते हैं river के दूसरे साइड का हिस्सा और river के इस साइड ये property बिलकुल river से लगी हुई है इस बात का ध्यान रखना है property proper river से connected है और इसी कारडबस property का जो किसान है वो एक लाख रुपे प्रती एकर में जमीन देने के लिए agree है मुमी की बात करें यहाँ पर तुदेखी आज की property जो है उत्तर प्रदेश की district फर्वकावास से distance को देखें तो लगवग 55 km का distance रहने वाला है काइम गंज इसकी तैसील है जो जमीन से लगवग distance की अगर हम बात करते हैं तो 20 km के आसपास का लगवग distance 15-20 km ही रहेगा काइम गंज तैसील से property की बात करें तो अच्छी connected property है गंगा river से लगी जमीन है पढ़िया water level है 30-40 feet का water level यहाँ पर मिलेगा आपको तो यह बहुत अच्छा plus point property को लेकर है कि 30-40 feet का पानी आपको यहाँ मिल जाता है इस location पर काफी अच्छे water level की property है plantation में जिसका eucalyptus है या plantation आप सागवान से लेकर आम, अम्रूद या जो भी कुछ आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं इस property में इसके अतरिकत अगर हम बात करें property में तो धान, गेहूं, गन्ना, आलू, सरसोचना, मक्का, बाजरे से लेकर इस belt में ठेर सारी जो फसल है वो की जाती है honor की बात करें तो जो आज की property है जो हमने arrange की है यहाँ पर जो मालिक की कुल संक्यार लगवग पांच लोगों के नाम पर यह कुल property रहने वाली है जो की journal category से है तो registry में किसी परकार की दिक्कत जो है वो आपको face नहीं करनी पड़ेगी अगर हम connectivity की बात करें तो property से एक किलोमेटर के distance पर प्रोपर पका काला डामर रोड मिल जाता है डामर रोड से जस्ट पहले आपको एक नाला मिलेगा जिसमें connectivity की थोड़ी से समस्या जो है वो आपको face करनी पड़ेगी बरसात जादा होने पर नाले में पानी आ जाता है तो वो थोड़ी से connectivity को खराब करता है बागी की जमीन जो है बहुत ही सांदार property है जो कि अब तक की सबसे कम कीमत पर है इसके अतरिक्त हमारे पास 2,00,00 रुपए एकड में भी property अविलबल है 3-4,00,00 का वी rate हमारे पास है और 5-8,00,00, 10-12,00,00, रुपए का वी rate हमारे पास प्रती एकड में विलबल है बेटर से बेटर connectivity में तो जमीन की बात करें तो अब तक की सबसे record में भी देखा जाए तो सबसे कम कीमत की property है जिसका हम 3-4 साल के record को भी देखते हैं तो उसमें सबसे कम कीमत की property roadside बढ़िया connectivity बढ़िया water level और इससे बेटर property आपको कहीं और देखने को नहीं मिलने वाली है बात करते हैं property में तो देखिए property की general category की है बढ़िया रजिस्टी करा सकते हो कबजा जो है इसका भी आपको ध्यार रखना है कि रजिस्टी से पहले ले सकते हो जमीनों पर कबजा जमीन का इस्तमाल आप महीने दो महीने अत्से अत्से देखा जाए तो 6 महीने तक भी आप भूमी का इस्तमाल कर सकते हो property में आराम से सारी documents को verify करा सकते हो complete satisfy हो सकते हो जमीन से लेकर और उसके बाद अपनी property की जो रजिस्टी है वो आसानी से आप करा सकते हो अगर आप तुरंत रच्टी कराना चाहें तो भी आप इस property पर अपनी तुरंत रच्टी भी करा सकते हैं property को book करना चाहें तो जल से जल साइड विजिट करके property को book कर सकते हैं और book आप विजिट से पहले भी करना चाहें तो call पर भी इस property को book कर सकते हैं तो सामने दिख रहे हैं मॉबाइल नमर पर आप कॉल करके प्रॉपर्टी को बुक कर सकते हैं हमारे पास जितनी भी प्रॉपर्टियां है अल ओबर इंडिया उन में से ये सबसे कम कीमत की प्रॉपर्टी रहने वाली है अगर हम प्रॉपर्टी की बात करें तो अच्छी जमीन है अच्छी कनेक्टिविटी की प्रॉपर्टी है कम कीमत है इसकी जमीन की बात करें तो देखिए जो प्रॉपर्टी है आवादी से डिस्टेंस की बात की जाए तो एक किलो मीटर का डिस्टेंस आवादी से है मार्केट की बात की जाए तो लगवग चार से पांच किलो मीटर पर लोकल मार्केट बड़े मार्केट आपको दस से बारा किलो मीटर पर देखने को मिलेंगे अगर इसके अतरिक तकरम बात करें प्रॉपर्टी में कि अपने वीकल को आप प्रॉपर्ली ला सकते हो 10 से 11 महीने तक एक महीने बरसा जादा होती है तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी जर्नल केटेगरी के साथ साथ आपको टोटल बैल्ट हिंदू मिल जाती है 99% आवादी आपको हिंदू मिलेगी यहां पर जहां पर यह प्रॉपर्टी है इसके अतरिक तगरम देखते हैं प्रॉपर्टी में तो देखिए ट्रेन की है river से बिल्कुल लगी प्रॉपर्टी है तो रिस्क है कि अगर पानी का इस तर्ब तेज होता है बाढ़ आती है तो प्रॉपर्टी अपनी जगा को चींज कर सकती है जिहां जमीन रिवर के साथ से दूसरे तरब भी जा सकती है यह एक लाकता रिसक है जो प्रॉपर्टी म को मिलने वाली नहीं है अच्छी जमीन बढ़िया वाटर लेवल अच्छी कनेक्टिविटी लाइट भी थोड़ा ही डिस्टेंस पर आपको देखने को मिल जाएगी तो अच्छी लोकेशन की जमीने आसानी से नहीं मिलती हैं जिसमें काफी सारी मेनत से अरेंज की जाती हैं तो हमें आवश रखता है आपकी सपोर्ट की वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ऐसी सांदर सब्सक्राइब करके रहे बहुत जल्द मलाकात होगी आपसे एक और नए प्रॉपर्टी की वीडियो के साथ तब तक जुड़े रहे हैं अपने परवार आर एस प्रॉपर्टी से रादे क्रिशना